स्वागत है दोस्तों आप सभी का। तो दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है conversion of fore bearing to back bearing. तो स्टूडेंट लास्ट वीडियो में हमने Fore bearing क्या होता है, Back bearing क्या होता है, होल सर्कल बेरिंग में fore bearing and back bearing के वेरिएशंस कैसे होते हैं वो सब हमने स्टडी किया था। तो आज के इस वीडियो में हम conversion of fore bearing to back bearing ये टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में देखा बोला था कि होल सर्कल बेरिंग सिस्टम में fore bearing and back bearing के वेरिएशंस अलग होते हैं and similarly reduce bearing system में fore bearing and back bearing के वेरिएशंस अलग होते हैं। तो सबसे पहले हम होल सर्कल बेरिंग सिस्टम में Fore bearing को Back bearing में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो स्टडी करते हैं। So in whole circle bearing system एक हम सर्वे लाइन कंसिडर करते हैं। ये आपका ए स्टेशन है, ये बी स्टेशन है, ठीक है। सो अगर ये ए है, ये बी है, तो आपका जो direction of progress of survey होने वाला है वो ए टू बी होने वाला है, ठीक है। सो ये आपकी फॉरवर्ड डायरेक्शन हो गई। नाउ तो दोस्तों सबसे पहले ए टू बी, ठीक है। सो यहाँ पर fore bearing of A B क्या होनी, fore bearing of A B कौन सी होगी हमारी, ये वाली, ठीक है। ये क्यों होगी, क्योंकि ए टू बी हमारा प्रोग्रेस ऑफ सर्वे हो रहा है, यानी कि ए टू बी हमारी फॉरवर्ड डायरेक्शन है। सो ए टू बी जो हम बेरिंग मेजर करने वाले हैं उसे हम Fore bearing कहेंगे। तो इसे मैं थीटा कंसिडर करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ fore bearing of line A B is equal to theta, ठीक है। अगर ये थीटा ए बी का Fore bearing है, सो ए बी की Back bearing कौन सी होगी दोस्तों, ये वाली। तो इसे मैं फाई कंसिडर करता हूँ। ये क्यों होगी, क्योंकि ये बैकवर्ड डायरेक्शन में मेजर हो रही है, तो ये होगी हमारी phi is nothing but the back bearing of line A B. यहाँ पर मैं लिखता हूँ, ठीक है। तो ये आपको समझ में आएगा दोस्तों, थीटा हमारी Fore bearing क्यों है, फाई हमारी Back bearing क्यों है। अगर आपको प्रीवियस वीडियो देखनी है तो आपको ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से समझ सकते हो कि theta and phi fore bearing and back bearing कैसे है। ना अभी देखते हैं दोस्तों क्या करते हैं हम, ये जो हमारी लाइन है ए बी, इसे मैं आगे एक्सटेंड करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले fore bearing and back bearing से रिलेटेड आपको एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए तो आपको इधर Fore bearing दिया होगा एग्जाम में या फिर Back bearing दिया होगा। हम यहाँ पर कंसिडर करते हैं कि Fore bearing हमें आपको यहाँ पर गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसे एक्सटेंड किया। सो अगर ये एंगल हमारा थीटा है, ठीक है, तो सिमिलरली ये वाला एंगल भी हमारा थीटा होगा, करस्पॉन्डिंग एंगल्स हो गए, ठीक है। तो अभी हमें क्या कर, जैसा कि मैंने बोला आपको थीटा यानी कि Fore bearing गिवन है, हमें Back bearing यानी कि फाई फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर देखिए ये अगर थीटा एंगल है एंड इसमें अगर ये हम इतना एंगल अगर हम ऐड कर देंगे तो हम इजीली फाई यानी कि Back bearing को निकाल सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा, इतना एंगल हमारा थीटा है, ठीक है। सो इसमें अगर हम ये इतना एंगल अगर हम ऐड कर देंगे तो हम Back bearing को निकाल सकते हैं। सो इतना एंगल हमारा सप्लीमेंट्री एंगल है। सो ये हो गया आपका वन एटी डिग्री और ये हो गया आपका थीटा। तो हम यहाँ पर ऐसा लिख सकते हैं phi is equal to theta, ये इतना एंगल प्लस ये इतना एंगल क्या है हमारा supplementary angle, so one eighty degree, ठीक है। सो इन जनरल अगर हम लिखें तो फाई क्या है हमारा Back bearing, थीटा क्या है हमारा Fore bearing, यहाँ पर मैंने लिखा है प्लस वन एटी डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा Back bearing के लिए फॉर्मूला निकल गया। अगर आपको Fore bearing गिवन है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ करके Back bearing निकाल सकते हो, ठीक है। अभी हम सेकंड कंडीशन देखते हैं। देखिए यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ चेंजेस ये किया है हमने, ए स्टेशन को यहाँ पर कंसिडर किया है, बी स्टेशन को यहाँ पर कंसिडर किया है। तो अभी देखिए, या अगर हमारा ए यहाँ पर है, बी यहाँ पर है, तो हमारी ये वाली डायरेक्शन, ये फॉरवर्ड डायरेक्शन हो गई एंड ये वाली हमारी बैकवर्ड डायरेक्शन हो गई, ठीक है। सो अगर ए बी यहाँ पर है तो हमारी फॉरवर्ड बेरिंग यानी कि Fore bearing कौन सी होगी, ये वाली, ठीक है, ये हमारी Fore bearing हो गई, इसे हम थीटा कंसिडर करते हैं। सिमिलरली Back bearing कौन सी होगी दोस्तों हमारी, दोस्तों Back bearing हमारी ये वाली होगी फाई, ठीक है, क्योंकि हमारा सर्वे यहाँ पर ए टू बी जा रहा है, प्रीवियस केस में ए टू बी यहाँ से जा रहा था, तो इसलिए चेंजेस आ गए। ना अभी देखते हैं, जैसा कि मैंने प्रीवियसली बताया आपको, अगर थीटा यानी कि Fore bearing गिवन है तो हम फाई निकालेंगे। तो देखिए फाई की वैल्यू निकालते हैं हम। सिमिलरली इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ, ओके ना। अभी यहाँ पर देखिए, ये अगर हमारा थीटा एंगल है तो सिमिलरली ये भी हमारा थीटा एंगल होना चाहिए, सिमिलरली करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, ठीक है। तो हमें फाइंड आउट करना है फाई एंगल, ये हमारा था थीटा, तो इसमें से दोस्तों थीटा में से अगर हम इतना एंगल यानी कि ये वन एटी डिग्री अगर हम माइनस कर लेंगे तो हमें इजीली फाई मिल जाएगा, ठीक है। ये टोटल हमारा थीटा एंगल है, उसमें से अगर हम वन एटी डिग्री माइनस कर लेंगे तो हमें फाई मिल जाएगा। तो फाई के लिए हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा दोस्तों, थीटा माइनस ये इतना एंगल, ये इतना एंगल कितना होगा one eighty degree, तो वन एटी डिग्री। तो इन जनरल अगर हम लिखेंगे सो फाई क्या हमारा Back bearing, थीटा क्या है हमारी fore bearing minus one eighty degree.
तो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पर Back bearing के लिए हमारा फॉर्मूला बना था फर्स्ट केस के लिए fore bearing is equal to sorry back bearing is equal to fore bearing plus one eighty degree. यहाँ पर प्लस था, यहाँ पर back bearing is equal to fore bearing minus one eighty degree, यहाँ पर माइनस आया। अभी माइनस क्यों आया दोस्तों, प्लस और माइनस आपके वेरिएशन होंगे, वो वेरिएशंस क्यों होंगे मैं बताता हूँ। पहले केस में देखिए दोस्तों Fore bearing था जो था हमारा, वो Fore bearing हमारा वन एटी डिग्री से कम था, ठीक है। सेकंड केस में Fore bearing यानी कि ये ये हमारी वन एटी डिग्री से ज़्यादा थी, यानी कि fore bearing is greater than one eighty degree. So इसकी इसी की वजह से अगर आपका वन एटी डिग्री से कम हो तो प्लस, अगर माइनस हो सॉरी बड़ा हो तो आपको माइनस लेना है। तो इन जनरल अगर हम फॉर्मूला लिखना चाहें Back bearing के लिए तो फॉर्मूला बनता है दोस्तों Fore bearing प्लस और minus one eighty degree, where positive sign आपको तब यूज़ करना है जब आपकी fore bearing one eighty degree से कम हो, और निगेटिव साइन आपको तब यूज़ करना है जब आपकी fore bearing greater than one eighty degree हो। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर फिगर से समझ में भी आया होगा क्यों हमने पॉजिटिव लिया है और निगेटिव लिया है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया, ये हो गया आपका Back bearing के लिए फॉर्मूला, यानी कि जब भी आपको Fore bearing को Back bearing में कन्वर्ट करना है या फिर Back bearing को Fore bearing में कन्वर्ट करना है, आपको यही फॉर्मूला यूज़ करना है। अभी यहाँ पर एक आपको कन्फ्यूजन आता होगा दोस्तों कि हमने यहाँ पर Back bearing के लिए फॉर्मूला डिराइव किया तो Fore bearing के लिए कौन सा फॉर्मूला होगा। Fore bearing के लिए भी दोस्तों यह यही फॉर्मूला आपको यूज़ करना है, सिर्फ आपको इस फॉर्मूले को Fore bearing के टर्म्स में लिखना है, यानी कि fore bearing is equal to, ये आपका अगर आपको क्वेश्चन में Back bearing दिया होगा एंड अगर आपको Fore bearing निकालना है तो Fore bearing के लिए ये होगा आपका फॉर्मूला, सिर्फ आपको ये वन एटी डिग्री यहाँ पर लेके जाना है, so minus plus one eighty degree. ठीक है, तो Fore bearing के लिए भी आपका फॉर्मूला वही होगा एंड सिमिलरली यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव निगेटिव वही कंसिडर करना है। पॉजिटिव साइन आपको तब यूज़ करना है दोस्तों जब आपकी back bearing one eighty degree से कम हो, एंड निगेटिव साइन आपको तब यूज़ करना है जब आपकी back bearing one eighty degree से ज़्यादा हो। अब आपको समझ में आएगा दोस्तों, जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे आपको तब और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये डिस्कशन हमने किया होल सर्कल बेरिंग सिस्टम के लिए। अब हम रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में Fore bearing को Back bearing में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो देखते हैं।
So reduce bearing system में काफ़ी आसान होता है दोस्तों, बस आपको होल सर्कल बेरिंग सिस्टम में थोड़े से फॉर्मूले याद में रखना पड़ेगा, बट रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में सिंपल ज्योमेट्री है, उसमें कोई फॉर्मूलाज नहीं है। देखते हैं, ये हमारी सर्वे लाइन है ए बी, एंड आपको पता होगा रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में हमारी जो सर्वे लाइन होती है उसके पास जो पोल होता है, साउथ पोल या फिर नॉर्थ पोल, उसके रेफरेंस में हमें सर्वे लाइन को मेजर करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए ए टू बी जा रहे हैं, सो फॉरवर्ड डायरेक्शन ये हो गई, ठीक है, एंड बैकवर्ड डायरेक्शन ये हो गई हमारी। ये अभी स्टार्टिंग में बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होता होगा, लेकिन जैसे जैसे आप प्रॉब्लम सॉल्व करोगे आपको ये समझ में आएगा कौन सी फॉरवर्ड डायरेक्शन कौन सी बैकवर्ड डायरेक्शन है, क्योंकि बेसिकली अल्फ़ाबेट्स आपके जैसे इंक्रीज होते हैं, मतलब A to B, B to C, C to D, तो वैसे आपकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है। सो यहाँ पर ए टू बी है, मतलब ये आपकी फॉरवर्ड डायरेक्शन है। तो यहाँ पर हमारा Fore bearing कौन सा होगा, fore bearing of line A B ये वाली होगी, इसे हम थीटा कंसिडर करते हैं, ठीक है। नॉर्थ, क्योंकि ए बी जो लाइन है हमारी उसके नियर में नॉर्थ पोल है, ठीक है। सिमिलरली Back bearing कौन सी होगी दोस्तों हमारी ए बी लाइन की, तो वो होगी ये वाली, ये हो गई हमारी Back bearing. ये क्यों होगी, क्योंकि साउथ पोल नियर है लाइन ए बी के लिए, तो इसलिए हमने ये Back bearing है हमारी, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, अगर हमें क्वेश्चन में थीटा यानी कि Fore bearing दिया है एंड अगर हमें Back bearing निकालना है तो हम कैसे करेंगे, यहाँ पर कोई फॉर्मूला नहीं, सिंपल ज्योमेट्री। यहाँ पर देखिए ध्यान से, ठीक है, ये यहाँ पर आपका जेड यानी कि अल्टरनेट एंगल है दोस्तों, ये वाला और ये वाला, एंड आपको पता होगा अल्टरनेट एंगल्स तो सेम होते हैं, तो in back bearing system theta is equal to phi यानी कि fore bearing is equal to back bearing होता है। सिंपल है दोस्तों, जैसे आप फिगर में देख सकते हो यहाँ पर हमारे अल्टरनेट एंगल्स बन रहे हैं, so theta is equal to phi यानी कि fore bearing is equal to back bearing होगी दोस्तों हमारी, ठीक है। ये एक केस हो गई, दूसरी केस भी देख लेते हैं। यहाँ पर ए स्टेशन, यहाँ पर बी स्टेशन, सेम कंडीशन लिया है मैंने, ठीक है। तो ए बी लाइन की इस बार देखिए ए टू बी, ठीक है, बी स्टेशन हमारे यहाँ पर है, ए स्टेशन यहाँ पर है, तो ऐसे जाना पड़ेगा हमें। सो यहाँ पर लाइन ए बी की Fore bearing कौन सी होगी रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में, ये वाली, ये हो गया हमारा थीटा Fore bearing, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ theta is nothing but fore bearing, phi is nothing but back bearing. Similarly यहाँ पर हमारे थीटा क्या है, Fore bearing. तो ए बी लाइन की Fore bearing है थीटा एंड Back bearing क्या होगी दोस्तों, ये वाली फाई Back bearing, ठीक है, क्योंकि नॉर्थ पोल पास पर है, यहाँ पर साउथ पोल पास था, इसलिए हमने वो कंसिडर किया। यहाँ पर भी देखिए दोस्तों सिमिलरली अल्टरनेट एंगल्स बन रहे हैं, तो यहाँ पर भी हमारा theta is equal to phi यानी कि fore bearing is equal to back bearing होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों कोई भी कंडीशन है आपको, अगर रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में Fore bearing को Back bearing में कन्वर्ट करना है या फिर Back bearing में फोर Back bearing को Fore bearing में कन्वर्ट करना है, तो आपको हमेशा यही फार्मूला यानी कि मतलब सिंपल Fore bearing आपकी Back bearing होने वाली है, ठीक है। बस आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि जब आप एक्चुअल में प्रॉब्लम सॉल्व करोगे एंड जब आप Fore bearing को Back bearing में कन्वर्ट करोगे तो आपको सिर्फ क्वाड्रेंट रिप्रेजेंट करना पड़ता है रिड्यूस बेरिंग सिस्टम में, तो वो आपको सिर्फ ध्यान ध्यान से रिप्रेजेंट करना पड़ेगा कि कौन से क्वाड्रेंट में आपकी fore bearing and back bearing lie कर रही है। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आया होगा, सिंपल फॉर्मूलेस थे। इसके अगले वीडियो में दोस्तों हम इसके ऊपर कुछ न्यूमेरिकल्स ट्राई करेंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, thank you so much.